Social networking का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Social networking का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जब कोई भी व्यक्ति समाज में अपने कॉन्टैक्ट्स बढ़ाने की कोशिश करता है, यानी कि समाज में अलग-अलग लोगों के साथ मेल जोल बढ़ाता है, अपना नेटवर्क बड़ा करता है, यानी कि मान लीजिए कोई एक व्यक्ति है, उसे आज दस लोग जानते हैं और वो फिर और ज़्यादा लोगों से मिलता है, अगले महीने उसे बीस लोग जानने लग जाते हैं। और इस तरीके से समाज में अपना नेटवर्क जो है वो एक्सपेंड करने को, अपने नेटवर्क को, अपनी जानकारी को, अपने कॉन्टैक्ट्स को बढ़ाने को भी Social networking कहते हैं। और आजकल जो है Social networking के लिए अलग-अलग वेबसाइट्स भी अवेलेबल हैं, यानी कि जैसे लिंक्डइन है या आपका यूट्यूब है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, ट्विटर जिसे आजकल एक्स कहा जाने लगा है। तो ये सब जो Social networking यानी समाज से जुड़ने के लिए, समाज के साथ कनेक्ट होने के लिए जो वेबसाइट यूज़ की जाती हैं उनको भी Social networking या Social networking साइट्स कहा जाता है। इसके अलावा समाज के साथ जुड़ाव को या समाज के साथ किसी भी तरीके से जुड़ने को, अपने नेटवर्क बढ़ाने को Social networking कहा जाता है। यानी कि जैसे अगर आप ये कहें कि Social networking लोगों को दूरदर्शिता में जोड़ने में मदद करती है, तो आप कह सकते हैं social networking help people connect across distances. या अगर आप ये कहना चाहें कि युवा लोग अक्सर नए दोस्त बनाने के लिए Social networking साइट्स का उपयोग करते हैं, तो आप कह सकते हैं young people often use social networking sites to make new friends.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।